हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज हम जानेंगे शुतुरमुर्ग के बारे में, तो आइए जानते हैं और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। शुतुरमुर्ग यानी ऑस्ट्रिच दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है, जो कि अफ्रीका के बुशलैंड और सवाना के क्षेत्रों में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। कई शारीरिक विशेषताएं इसे अन्य पक्षियों से पृथक बनाती हैं। मसलन पक्षी होने के बावजूद ये उड़ नहीं सकता है। इसके तीन पेट होते हैं और पैरों में मात्र दो उंगलियां होती हैं। दुनिया में सबसे बड़ी आंखें शुतुरमुर्ग की होती हैं और सबसे बड़ा अंडा भी इसी का होता है। इसका अंडा इतना मजबूत होता है कि सामान्य वजन का व्यक्ति उस पर आसानी से खड़ा हो सकता है। ये ऐसा पक्षी है जिसे पानी पीने की जरूरत ही नहीं होती है। ये अपने पेट में एक से दो किलो तक कंकड़ भरकर चलता है। जंगली शुतुरमुर्ग अफ्रीका के बुशलैंड और सवाना के क्षेत्रों में पाए जाते हैं। पहले वे एशिया, अफ्रीका और अरब द्वीप में भी पाए जाते हैं, लेकिन अत्यधिक शिकार करने के कारण उनकी संख्या घटती चली गई। हालांकि सभी महाद्वीपों के चिड़ियाघरों में शुतुरमुर्ग पाए जाते हैं। हालांकि एक शुतुरमुर्ग का वजन 320 पाउंड और 9 फीट तक की ऊंचाई हो सकती है। साथ ही शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे भारी और सबसे ऊंचा पक्षी है। दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा पक्षी एमू है, जिसकी ऊंचाई 6.2 फीट तक हो सकती है। दुनिया का दूसरा सबसे भारी पक्षी कैसोवरी है, जिसका वजन लगभग 200 पाउंड तक होता है। पक्षी होने के बावजूद शुतुरमुर्ग उड़ नहीं सकता है, ऐसा उसके शरीर के अत्यधिक वजन के कारण और उसके पंख भी बहुत छोटे होते हैं, जिसका फैलाव लगभग दो मीटर तक होता है। शुतुरमुर्ग अपने पंखों का इस्तेमाल दौड़ते समय संतुलन बनाने में करता है। इसके अलावा मादा शुतुरमुर्ग को रिझाने के लिए किए जाने वाले नृत्य और चूजों को धूप से बचाने में पंखों का इस्तेमाल करते हैं। शुतुरमुर्ग को पानी पीने की जरूरत ही नहीं होती है, क्योंकि वे अपने द्वारा खाए गए पौधों से ही पानी प्राप्त कर लेते हैं। हालांकि जब उन्हें प्यास लगती है तो वे पानी पी लेते हैं। जंगल में शुतुरमुर्ग औसतन 40 से 45 वर्ष तक जीवित रहते हैं, लेकिन चिड़ियाघर में देखरेख में वह 70 वर्ष की आयु तक जीवित रह सकते हैं। शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला पक्षी है, जो सामान्यतः 45 मील प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। आवश्यकता पड़ने पर वह 60 मील प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। शुतुरमुर्ग के बारे में कहा जाता है कि खतरा देखकर वे अपना सिर रेत या जमीन में गाड़ लेते हैं, जो पूरी तरह से गलत है। ऐसा करने पर वे सांस नहीं ले पाएंगे और उनकी मौत हो जाएगी।
शुतुरमुर्ग अंडे देने के लिए ज़मीन की मिट्टी खोदकर घोंसला बनाते हैं। अक्सर अंडों को पलटने के लिए वे घोंसले में अपना सिर डालते हैं, जो देखने में ऐसा लगता है मानो वे अपना सिर रेत या ज़मीन में गाड़ रहे हैं। जब शुतुरमुर्ग खतरा महसूस करने पर भी भाग नहीं पाता है तो अपना सिर और गर्दन ज़मीन के समांतर कर लेट जाते हैं। सिर और गर्दन का हल्का रंग रेत या ज़मीन के रंग से मिल जाने के कारण ऐसा प्रतीत होता है कि उन्होंने अपना सिर रेत या ज़मीन में गाड़ लिया है। नर शुतुरमुर्ग के पंख काले रंग के और पूंछ सफ़ेद रंग की होती है, वहीं मादा शुतुरमुर्ग के पंख स्लेटी और भूरे रंग की होती है। शुतुरमुर्ग में पसीने की ग्रंथियाँ नहीं होती हैं। शुतुरमुर्ग के गले में अन्य थलचर पक्षियों की तरह भोजन संचय की थैली और पित्ताशय नहीं होता है। शुतुरमुर्ग के तीन पेट होते हैं और असामान्य रूप से लंबी आंत होती है, जिस कारण शुतुरमुर्ग द्वारा खाए गए भोजन को पचाने में कम से कम 36 घंटे का समय लगता है। शुतुरमुर्ग अन्य पक्षियों के विपरीत शुतुरमुर्ग में मलमूत्र त्याग करने के लिए अलग मार्ग होता है। संपूर्ण प्राणी जगत में शुतुरमुर्ग की आँखें सबसे बड़ी होती हैं। इसकी प्रत्येक आंखों का आकार दो इंच पाँच सेमी के करीब होता है। शुतुरमुर्ग की आँखें उसके मस्तिष्क की तुलना में काफ़ी बड़ी होती हैं। उसके मस्तिष्क यानी ब्रेन का वज़न लगभग 40 ग्राम और आँख का वज़न लगभग 60 ग्राम होता है। शुतुरमुर्ग की दृष्टि की क्षमता वे दिन के समय तीन दशमलव पाँच किलोमीटर के दूर में स्थित वस्तु को आसानी से देख सकते हैं। शुतुरमुर्ग की श्रवण शक्ति भी बहुत तेज होती है। तेज दृष्टि और श्रवण शक्ति उन्हें शिकारियों से बचने में मदद करती है। अधिकांश पक्षियों के प्रत्येक पैर पर तीन से चार उंगलियाँ होती हैं, लेकिन शुतुरमुर्ग इस मायने में विशिष्ट होते हैं जिनके पैर में केवल दो उंगलियाँ होती हैं। कम उंगलियों का होना शुतुरमुर्ग को तेज दौड़ने में सहायता करती हैं। शुतुरमुर्ग के अंदर की उंगली में नाखून होते हैं जो खुर के समान मज़बूत होते हैं। बाहर उंगली में नाखून नहीं होते हैं। शुतुरमुर्ग अपने पैरों का इस्तेमाल स्वयं की रक्षा के हथियार के तौर पर भी करते हैं। शुतुरमुर्ग के पैर का एक जोरदार वार शेर को भी मार गिरा सकता है। नर शुतुरमुर्ग को रोस्टर कहा जाता है, वहीं मादा शुतुरमुर्ग को हेन कहा जाता है। शुतुरमुर्ग के समूह को फ्लॉक कहा जाता है। एक फ्लॉक में 10 से लेकर 100 तक सदस्य होते हैं। सामान्यतः वे 10 के समूह में रहते हैं। शुतुरमुर्ग जीवन भर प्रजनन करने में सक्षम होते हैं। इनका प्रजनन काल मार्च, अप्रैल से सितंबर के लास्ट तक प्रारंभ रहता है।
मादा शुतुरमुर्ग साल भर में 40 से लेकर 100 अंडे दे सकती हैं। साल भर में वे औसतन 60 अंडे देती हैं। सभी मादा शुतुरमुर्ग एक सामूहिक घोंसले में अंडे देती हैं, जिसे डंप नेस्ट कहा जाता है। डंप नेस्ट 30 से 60 सेमी गहरा होता है और 3 मीटर चौड़ा होता है, जिसे नर शुतुरमुर्ग ज़मीन की मिट्टी खोदकर बनाता है। यह घोंसला एक बार में 60 अंडों का वज़न संभाल सकता है। अंडों को सेने की ज़िम्मेदारी नर और मादा दोनों निभाते हैं। रात में नर शुतुरमुर्ग अंडे को सेते हैं और मादा शुतुरमुर्ग दिन के समय अंडे को सेती हैं। शुतुरमुर्ग के अंडों से चूजे निकलने में 42 से 46 दिन का समय लगता है। शुतुरमुर्ग का अंडा दुनिया का सबसे बड़ा अंडा होता है, जिसका व्यास 6 इंच और भार 3 पाउंड होता है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि शरीर के आकार की तुलना में शुतुरमुर्ग का अंडा दुनिया का सबसे छोटा अंडा भी होता है। शुतुरमुर्ग के अंडे की सेल की मोटाई दो मिलीमीटर होती है, जो किसी भी अंडे का सबसे मज़बूत सेल है। शुतुरमुर्ग का अंडा वर्टिकली 220 किलोग्राम और हॉरिजॉन्टली 120 किलोग्राम वहन कर सकता है। इसका अर्थ यह है कि आप इस पर खड़े हो भी जाएँ तो ये नहीं टूटेगा। शुतुरमुर्ग के अंडे में 2000 कैलोरी होती है, जो एक वयस्क महिला के दैनिक कैलोरी की आवश्यकता के बराबर है। शुतुरमुर्ग का एक अंडा 24 मुर्गियों के अंडे के बराबर होता है। शुतुरमुर्ग के अंडे को सॉफ्ट बॉयल करने में एक घंटा और हार्ड बॉयल करने में एक दशमलव पाँच घंटे का समय लगता है। शुतुरमुर्ग के आहार में मुख्य रूप से छोटे पेड़ पौधे, बीज, फल, फूल शामिल हैं, लेकिन वे कभी-कभी सांप, छिपकली, कीड़ों को भी अपना आहार बना लेते हैं। भोजन को पचाने के लिए शुतुरमुर्ग कंकड़ और रेत खाते हैं। वे अपने पेट में लगभग दो किलो कंकड़ या रेत लेकर चलते हैं, जो उनके लिए दांतों का विकल्प है। वे भोजन को साबुत निगल जाते हैं। ऐसे में कंकड़ रेत भोजन को बेहतर ढंग से तोड़ने और पीसने में मदद करते हैं। दुनिया भर में 50 से ज़्यादा देशों में शुतुरमुर्ग पालन व्यवसाय के रूप में संचालित है। शुतुरमुर्ग पालन मुख्य रूप से मांस, अंडों, चमड़ी और पंखों के लिए किया जाता है। शुतुरमुर्ग की चमड़ी से बेस्ट क्वालिटी लेदर बनता है और उनके पंखों का इस्तेमाल फ़ैशन और डेकोरेशन इंडस्ट्रीज़ में किया जाता है। शुतुरमुर्ग की चर्बी से लगभग 6 लीटर तेल निकलता है, जिसमें ओमेगा थ्री, ओमेगा सिक्स सहित नौ फैटी एसिड पाए जाते हैं, जो बालों, त्वचा, हृदय और नाखूनों के लिए अत्यंत लाभकारी होते हैं।
अठारहवीं शताब्दी में उत्तरी अफ्रीका में महिलाओं के फ़ैशन में शुतुरमुर्ग के पंख इतने लोकप्रिय थे कि पूरे उत्तरी अफ्रीका से शुतुरमुर्ग लगभग विलुप्त हो गए थे। 1838 में प्रारंभ हुए शुतुरमुर्ग पालन से ही यहाँ पक्षी पूर्णतः विलुप्त होने से बच सका। सोमालिया में माना जाता है कि शुतुरमुर्ग के सेवन से एड्स और डायबिटीज़ ठीक हो जाती हैं। अमेरिका के फ्लोरिडा शहर में 19वीं शताब्दी के अंत में शुतुरमुर्ग दौड़ बहुत प्रचलित थी और उसके लिए विशेष मैदान निर्मित किए जाते थे। पर्यटक 50 के सेट का भुगतान कर शुतुरमुर्ग की सवारी किया करते थे। इन दिनों मिनेसोटा के कैटरबरी पार्क में एक वार्षिक एक्सट्रीम रेस डे का आयोजन किया जाता था, जहां लोग ऊँटों और जेब्रा के साथ शुतुरमुर्गों की दौड़ करवाते थे। प्राचीन मिस्र में शुतुरमुर्ग को सकारात्मकता का प्रतीक माना जाता था। एक कलाकृति में देवता शु को शुतुरमुर्ग के पंखों को पहने हुए और न्याय की देवी माट को उसके सिर पहने हुए दिखाया गया है। शुतुरमुर्ग का मुख्य शिकारी मानव है, जो पंखों और चमड़ी और मांस के लिए शुतुरमुर्ग का शिकार करते हैं। इसके अलावा शेर, चीता, लकड़बग्घा और मगरमच्छ भी शुतुरमुर्ग का शिकार करते हैं। अत्यधिक शिकार के कारण दुनिया भर में शुतुरमुर्ग की संख्या घट रही है। वर्तमान में दुनिया में लगभग एक लाख पचास हज़ार जंगली शुतुरमुर्ग ही शेष बच रहे हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।